नमस्कार भाइयों और बहनों, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका मेरे चैनल में। और मुझे खुशी होती है, मैं धन्यवाद देता हूं आपको कि आप बहुत अच्छे तरीके से मेरे वीडियो देख रहे हैं और देखते रहते हैं, नुस्खे भी बनाते हैं। और मैं भी आपकी खुशी में शामिल होने के लिए आपको हमेशा एक नुस्खा दिया करता हूं, वो भी नया। तो आपसे एक रिक्वेस्ट भी किया करता हूं कि जिसने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले और पास में बेल आइकन दबा दें। बस आपको रोज़ाना ऐसे ही वीडियो मिला करेंगे। तो आज मैं आपको टॉन्सिल की बता रहा हूं, जो गले में टॉन्सिल होते हैं उन टॉन्सिल्स के बारे में बताता हूं। ज़्यादा सर्द गर्म होने के कारण हमारे ये टॉन्सिल पक जाते हैं, फिर इतना हमें तंग करते हैं कि हम थूक तक नहीं निगल सकते, इतना दर्द भी होता है और बहुत ज़्यादा सांस लेने में, कई बच्चों के तो सांस लेने में परेशानी होने लग जाती है, टॉन्सिल बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो ये गले को एकदम रौंद देते हैं, ये रुकावट पैदा करते हैं दोनों टॉन्सिल। तो इसके लिए मैं आपको एक बहुत ही अच्छा और घरेलू छोटा सा नुस्खा बता रहा हूँ, वो आप कर लेंगे तो पहले ही टाइम में, पहली बार नुस्खा करते ही आधा घंटा बाद में आपको ऐसा लगेगा कि आपके टॉन्सिल बहुत ज़्यादा ठीक हो गए हैं। आपको क्या करना है कि नींबू लाना है, जो कि हर वक्त आपको बाज़ार में सब्जी की दुकान पे, सब्जी के ठेले पे मिल जाते हैं और हर घर में दो चार नींबू तो पड़े ही रहते हैं, क्योंकि हमें सब्जी और में काम देते हैं तो बहुत सी जगह काम देते हैं, हमें नींबू की आवश्यकता रहती है तो हर घर में फ्रिज में नींबू मिलेगा। तो आपको एक नींबू लेना है और उसको अच्छी तरह से धो लेना है, उसके ऊपर कोई भी कचरा वगैरह लगा हो या कोई रेत वगैरह लगी हो तो सब उधर जाएगी। अब उसको आपको क्या कर, करना है कि धो करके दो टुकड़े कर लेना, दो टुकड़े करके और किसी कांच के बाउल में ऊपर छलनी रख के उसको निचोड़ लेना। छलनी इसलिए रखनी है कि उसके अंदर जो बीज होंगे वो छलनी में रह जाएंगे और रस जो है वो गिलास में चला जाएगा। पूरा एक नींबू आपको निचोड़ लेना है। अब आपके पास में नींबू का जो छिलका बचा है उसको फेंकना नहीं है, उसके छोटे छोटे दस बारह टुकड़े कर लेने हैं। चाकू से टुकड़े करके उसको आपको भगोना में डालकर 200 मिलीलीटर पानी डालकर उबालना है और जब 100 मिलीलीटर पानी रह जाए तो इसको आंच बंद कर देनी है और पड़ा रहने देना है। धीरे धीरे ये ठंडा हो जाएगा, तब तक उस छिलके के अंदर, नींबू का जो छिलका होगा उसके अंदर की जो पावर होगी वो भी उस पानी में आ जाएगी। अब आपको उस पानी को जो हमने नींबू का रस निचोड़ा था उसी के अंदर छान लेना है। छान के अच्छी तरह इसको मिक्स कर लेना है और एक चम्मच इसमें शहद मिला देना है, वो भी गुनगुना रहने पे। उबलते हुए में शहद मत डाल देना, कभी भी भूल कर भी नहीं डालना है। शहद हमेशा गुनगुने या ठंडे में ही डालो, गुनगुने से ज़्यादा गर्म होगा तो शहद की पावर ख़त्म हो जाएगी। अब को आपको क्या करना है कि शहद मिलाने के बाद में इसको आपको चाय की तरह पीना है। जैसे हम चाय पीते हैं सिप करके, वैसे ही आपको चाय की तरह पी लेना है। और पी के ऊपर से ठंडा पानी वगैरह कुछ नहीं पीना है, आधा घंटा तक कुछ नहीं पीना है। ये आपको करना है नुस्खा और इसके साथ साथ में आपको हाथों हाथ रिजल्ट आएगा। आपको क्या करना है कि एक गिलास गर्म पानी ले लेना है, यानी गुनगुना पानी होना चाहिए, ज़्यादा गर्म नहीं हो कि गला जलने लग जाए। उसके अंदर आपको नमक मिलाना है। आपको चौथाई चम्मच एक गिलास के अंदर नमक डाल लेना, चम्मच से अच्छी तरह मिला लेना और मुंह में लेके गरारे करने हैं उसके। मुंह में पानी लेके मुंह को ऊंचा करके और जब आ की आवाज़ निकालोगे तो पानी गले के अंदर घूमेगा। तो ये गर्गल्स करने हैं। गर्गल्स आप करोगे तो आपको थोड़ी देर बाद में ऐसा लगेगा कि आपके टॉन्सिल किसी हद तक ठीक हो रहे हैं, ठीक हो गए हैं। ये आप तीन दिन करोगे, तीन दिन में आपके टॉन्सिल गायब हो जाएंगे। तीन दिन मात्र कर लोगे, तीन दिन में आपके टॉन्सिल ख़त्म हो जाएंगे। ये करके देखना, मुझे बताना। अगले वीडियो में फिर फिर मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।